आज का प्लेन ये कि मैं और भाई जा रहा है पालनपूर अभी एक्जाम खतम हो गई तो थोड़ा रिलेक्स भी करना मंगता है ना तो इसलिए हम लोग जा रहा है पालनपूर आज जाएंगे और कल शाम तक वापस बढ़ो रहा जाएंगे अभी एम लोग ट्राफिक में स्ट्रागों गए थे 10-15 मिडिट से और अभी थोड़ा से खुला रूल मिला है और अभी एम लोग पालनपूर जाने से पहले सित्पूर जाने वाले है लालू माल लस्सी वाले के वहापे वह थी फेमेस लस्सी वाले ही तर का वहापे लस्सी पीते है थोड़ा चील करते है और फिर पालनपूर के लिए निकलते है और अभी हम लोग सित्पूर के गलियों में गुम रहे है इतने छोड़ी छोड़ी गलिया है कि अगर दो कारामने सामने आ गई तो मुश्किल से निकल पाएगी और आप जैसे देखी स आप तो यह जो यह जो आप नजारत देख रहे हो यह एक मूबी में भी आया था बोलीबूर की इसका नाम था लोव यात्री सो देखें आप भी और गाइस हम लोग रास्ते से जा रहे थे और बीच में मुझे यह छोटा सा तबेला दिख गया पहले तो मुझे अंजर जाने से डल लग रहा था लेकिन वहाँ पे जो अंकल खड़े थे वो मुझे अंजर ले गए फिर पूरा तबेला गुमाया आज बजों के खेट दिखा और रास्त में जाने के टाइम मुझे काव और बफेलो को चारा भी मेरा हट से खिलवाया और फिर ऐसे जाके मेरा काव और बफेलो का डर कम हुआ तो गाइस टूड़े इस नेक्स टे हम परसो को शाम को साड़े चे बज़े पहुच गए थे फिर हमने थोड़ा बहुत गूमा तो उसका पलग मने नहीं किया लेकिन आज मैं प्रोपर आपको प्लेस दिखाऊंगा कि यह प्लेस कैसी है और दिखाऊंगा कि गाह में लोग क इस तरह से रहते हैं सो स्टे ट्यून और यह देखो गाइस यह क्या कर रहे है यह अपना ब्रस तो घर पे बूल गए और इधर से निम्का गातिंग कर रहे है और पिछे से कुट्टा दिख रहा है उसको भी इन्होंने ब्रस करवाया बाद में हुआ है है हम लोग इधर रुके थे यह उनका पिछे पुरा गार्टन है और इधर ऐसी ऐसी चीज़े मैं ने देखी है जो मैं मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखी थी जैसे कि यह जो पेड़े उसके उपे यह जो लगा हुआ है वो निकाल के खाते है उसके अंजर से बीज निकलता है वो निकाल के खाते है फिर यह रवे रहा है ऐसी पहुत सारी सीज़ां कल ने इधर करी है पूरा आसपास का इलाका जहां पर हम लोग रह रहे थे इतनी सांती है इधर की मज़ा आजाता है रहने का मुझे गाव में ज्यादा अच्छा लगता है ऐसी कोई बोलता है गुआ में अच्छा लगता है कोई बोलता है उदेपूर में अच्छा लगता है लेकिन जो सांती गाव में मिलती है वो कोई भी जगे पे नहीं मिलती है इतना पीस्पूल एटमोस्पेर है इधर दा की मज़ा आ जाता है रहने का एक दिन हमने इधर स्टे किया पालनपूर में और अभी हम लोग जा रहा है अमबा जी वहाँ पे माता जी के दर्शन करके वहाँ से डारेक्ट वड़ो दरा यह देखिए गाइस पीछे क्या है बरफ पालनपूर में बरफ आ गई इसका क्या रिजन हो सकता है अपको पता है ठीके आप मैं पता जाओ यह बरफ नहीं है उप्पे से पता नहीं कुछ गिर रहा है वाइट वाइट कलर का यह उसका कलर है पूरे पत्थर वाइट हो गए एक दो किलो मीडर टक सारे पत्थर वाइ सब्सक्राइट है अब भी हम लोग अंबाजी से निकल चुक है बड़ी अच्छे दर्शन हुए और अभी मैं जो आपको दिखाने वाला हूं वह देखके आप सिर्फ अंदा से लगाना कि यह जगा कैसी होगी जो व्लॉग में ऐसे दिख रही है तो रियल में वह कैसी होग और इदर बड़ी जोर सोर से फोटोशुट चल रहा है सिर्फ जगे देखो कितनी बड़िया है कि आपका अब दो जग़ें दिखानी बाकी है और वह देखना कैसी है मेनसे वह दो जगों के बारहं में सुना है कि ऐसी है भो में अब भी नहीं बटांगbers यह आप डाइरेक्ट प्लोग में देखना कि और बता के पूरा मसा किलखिला नहीं करना चाहिता इसलिए आप व्लोग में ही देखना वो कैसी है और अभी हम लोग एक मस्त सी जगह पर जा रहा है वो जगह कौन सी है वो भी आपको बोलते में नहीं बताऊंगा तरेक अभी मिलते हैं वो जगह पर अभी बजए है दूपेर के वन ठटी और हम लोग है बोरोई डेम पर आप यह जो खुला खुला अरिया देख रहा है वो अभी बोरोई डेम का एरिया है और इज़र आप पहले यह पानी यह जो बूट खड़ी है नासाब वहां तक था लेकिन अब यह पानी इतना कम हो चुक जो बीच में जो है ना वो जूपडी जैसे हमको वहां पर जाने का है अब खाना खाने के लिए और एरिया इतना खुबसूरत है कि एक बारा पीज़र आ जाया होगे तो आपको इज़र से जाने का मन नी होगा इतनी दूप है लिगे ने थंडी थंडी आवा चल रहे है झाल झाल अब धी हम लोग यह ट्यां के बीचों बीच और पीछे यह जो आपको जूपडी दिख रही है हम लोग जने उसके अंदर बैठके खाना खाया बीच औ भीच यह यह अब हम लोग जा रहे है वापस ए catastrophic की तरव और आगे क्या होता है आपको दिखाते है और गाइस अभी हम लोग है जंग ये पूरा जंगल ही है पीछे गवर्मन कोटर्स है और उसके आगे की साथ ये जंगल है तो अभी हम लोग जंगल गुमने निकले ये अधर चिता भी आजाता है कभी कभार इसारे अडवेंचर्स इदर मिल जाते हैं इसारे अडवेंचर्स इदर हो जाते हैं मांट ख्लाइंबिंग भी है ट्रेकिंग भी हम लोग ने कर दी यह जो जगह पर अभी हम पहुचे है सब कहते हैं कि यह भूतिया जगह है यहां पर यानि की रात को इधर से आवासैं किसे लोग करके देख लिए बाहर गए फिर नमको इसा कुछ दिखा नहीं Talk से यह लोग बोल सके कि यह बूतिया जगह है और हम लोग और अंदर की तरफ जा रहे हैं पर कुछ भी ऐसा दिख नहीं रहा जिससे डर सके या जिससे बोल सके यह बूतिया जगह है और रास्ता भी देखो गाइस कितना खराब है और यह हमारे गाइड आगे चलते हुए हमको गाइड करते हुए यह तो इधर ही पले बले अधर है कैसा लग रहा है थकान लग रहे है थक्षण लग रहे है देखो क्या मस्त ए है अभी हम लोग बरुटरा के लिए निकल चुक है अभी बज़ रहे हैं के 7.30 हम अल्मोस 12.30 और वन और एप्रोक्स बरुटरा पाँच जाएंगे और यह दो दिन के ट्री बंबारी बहुत ही बढ़िया रहे हैं मैंने इतना कुछ नया नया देखा और सिखा मैं आपको बता नहीं सकता और इस ऐवर इवरीवन नोज जाए यह आपको अपना देखा हो गाहँ कीरत किया मैंने पर्सेल एक्सफ्पिरियंस किया और बहुं को दिन ह beginnen वह आपको खुद एक्सपरियंस करना पदेगा कभी आपको ऑफ मिलेंगी और अभी मैं तो सोगी जए रहा हूं कोईका दो दिन मैं थोडude सी में निंद नहीं है तो अभी मैं ये व्लोग कि दे रेंड कर रहा हूं और हम मैं तो भी मैं तो सोगी जा रहा हूं और बरुदरा पोचते, पिर बात में वापसे मिलते है अब बज रहे हैं, राज के 12.48 और हम अब बरुदराप में एंडर हुआ है और मैं कार में ही ब्लॉग एंड कर रहा हूँ, क्योंकि हम दो लो इतने ठटका है कि गर पे जाएंगे और सिधे बेड़ पे सोने ही वाले, कपड़े भी चेंज नहीं करेंगे क्योंकि पूरा दिन इतना चल चल किया है हम लगोने और बस गाइस बाई, चैनल पर नवे हो तो सब्सक्राइब करना और लाइक करना बाद में मिल जाएंगे नवे ब्लॉग के साथ